हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Mard और Murda comics का दूसरा भाग। दरवाज़ा खुलते ही चौंक पड़ी जूली। अरे इंस्पेक्टर इतिहास, आप आइए, भीतर आइए ना। मगर इंस्पेक्टर इतिहास अंदर नहीं आया। जैसे मौत की तरह झपट पड़ा वह जूली पर। तुझे ले जाने के लिए आया हूँ जूली। मम्मी, आहा। प्रिंस कर्कश स्वर में चीखता हुआ दरवाजे की तरफ झपटा, लेकिन ऐन उसी वक्त दरवाज़ा भड़ाक से बंद हो गया। फड़ फड़ फड़। प्रिंस कमरे से बाहर निकलने के दूसरे रास्तों पर आगे बढ़ा, मगर इस बार खिड़की पर लगा शीशा उसके रास्ते में दीवार बनकर खड़ा था। कांव तड़ाक। ठहर प्रिंस ठहर, मैं खिड़की खोलती हूँ। खिड़की के रास्ते बाहर आने में उन्हें अधिक समय न लगा था। कांव कांव। इतिहास अंकल मम्मी को जीप में ले गए हैं प्रिंस। इतिहास अंकल मम्मी को जीप में ले गए हैं। प्रिंस तू उनका पीछा कर, मैं पापा को बुलाने जाती हूँ। जल्दी ही मारिया आ पहुंची थी वहाँ, जहाँ एक कब्र में सोया पड़ा था मुर्दा। मारिया की चीखों ने झकझोर दिया वातावरण को, जलजला सा मचा दिया उस कब्र पर जो एंथोनी की थी। मम्मी को बचाइए पापा, मम्मी की जान खतरे में है। घबरा मत मारिया, घबरा मत, ऐसा नहीं होने देगा एंथोनी। इस रहस्य को जानना होगा तो मुझे कि इतिहास जूली का दुश्मन कैसे बन गया। वहीं आ पहुंचा प्रिंस भी। मुझे वहां ले चल प्रिंस, जल्दी कर। मारिया के देखते देखते एंथोनी व प्रिंस कब्रिस्तान की चार दीवारी को पार करते चले गए। और इधर डोगा को भी उस वक्त तलाश थी इंस्पेक्टर इतिहास की। सिर्फ इतिहास ही मुझे बता सकता है वीडियो किलर तक पहुंचने का रास्ता और मुर्दे का रहस्य। मुझे उसे खोजना ही होगा। पापा पापा। ठहरो, तुम ऐसे कहाँ भागी जा रही हो? डरो नहीं, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मेरी मम्मी की जान खतरे में है, उन्हें इतिहास अंकल जीप में पता नहीं कहाँ ले गए हैं। वो देखो, पापा और प्रिंस उन्हें बचाने जा रहे हैं। ओहो एंथोनी, ग्र्र भो भो। मेरे कुत्ता मित्र, तूने उन्हें देख लिया है, उनका पीछा कर और मुझे बता कि वो कहाँ गए हैं, जल्दी जा। वुफ वुफ। इधर इंस्पेक्टर इतिहास को किसी किस्म की जल्दी नहीं थी। आह, आ गई तुम तुम होश में जूली? जूली की भ्रुकुटियों में एकाएक ही तनाव उत्पन्न होता चला गया। इतिहास, मैं तुम्हें एक शरीफ इंसान समझकर तुम्हारी इज्जत करती थी, मगर आज तुमने ये कैसी जलील हरकत की। और आह, यह मुझे क्या हो रहा है? मेरे बदन पर जैसे सैकड़ों कांटे चुभ रहे हैं। हा हा हा, ये कांटे उन वस्त्रों के हैं जूली, जो धीरे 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 तुम्हारे जिस्म में पैवस्त होते चले जा रहे हैं। तुम इस समय जिस स्थान पर पड़ी हो वह अभिमंत्रित है और अब कुछ ही देर बाद तुम्हारी सारी खाल भी तुम्हारी हड्डियों से चिपकना शुरू हो जाएगी। तुम्हें तकलीफ तब ज़्यादा होगी, जूली। नहीं, आहा, ये अचानक तुम्हें क्या हो गया है इतिहास? जूली की आंखों के आगे अंधेरा सा छा रहा था। होश खो रही थी वो अपने। जान सभी को प्यारी होती है जूली, मुझे भी अपनी जान बचाने के लिए ज़रूरत है एंथोनी की। मैं आ गया हूँ इंस्पेक्टर इतिहास। धपाड़। और तुम्हें मालूम है कि जब जुल्म होता है कब्र फटती है, एंथोनी बाहर आता है तो किसी को कब्र में जाना होता है। आज बारी तेरी है क्योंकि आज जुल्म तूने किया है। ना जाने कैसी शैतानी शक्ति भर गई थी इंस्पेक्टर इतिहास के जिस्म में कि उसी पल एंथोनी ऐसे उछला जैसे तेज बोल्ट की बिजली उसके शरीर में प्रवाहित होती चली गई हो। उस वक्त बल्बों सी चमक व दहक थी इतिहास की आंखों में। इतिहास में ऐसी शक्ति कहाँ से आई? धम कड़ाक। जवाब एंथोनी को भी पाना था, मगर उससे पहले उसे बचाना था जूली को, क्योंकि मुझे ख़त्म करने से पहले जूली को बचा एंथोनी, क्योंकि अब उसकी खाल भी तेज़ी से उसकी हड्डियों में जज्ब हुई चली जा रही है। और ये बिल्कुल सच था। एक भयानक अंत के लिए तू तैयार रहना इतिहास। तेरे जिस्म की खाल को एंथोनी नोच कर फेंक देगा। एंथोनी जूली तक पहुंचा, मगर उसी पल उसे अपनी भयानक भूल का एहसास हुआ। ओह, ये क्या, मेरे अंदर अजीब सी उथल पुथल होनी शुरू हो गई है। हा हा हा, मछली को चारा डालो तो वो फंसती ही है एंथोनी। फिर मैंने तो जूली नाम के जिस चारे का इस्तेमाल किया है उसके बाद तो तुझे मेरे जाल में फंसना ही था एंथोनी। यह मंत्रकोन मैंने तेरे लिए ही बनाया है। इस अभिमंत्रित मंत्रकोन में अब तेरी आत्मा तेरे जिस्म से अलग हो जाएगी एंथोनी। ये उथल पुथल मेरी आत्मा के कारण मच रही है। मेरी आत्मा सचमुच मेरा जिस्म छोड़ रही है। मैं मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि चाहकर भी अपने जिस्म को कोई भी हरकत नहीं दे पा रहा। तो क्या आज एंथोनी की मौत हो जाएगी? नहीं, शायद प्रिंस कुछ कर सके। प्रिंस। एंथोनी की आवाज़ का सम्मोहन जैसे प्रिंस के मस्तिष्क तक में उतरता उतरता चला गया था। सुर्ख आंखें और सुर्ख हो उठी, कर्कश स्वर और कर्कशा गया। हा हा हा, काँव काँव काँव, फड़ाक फड़ फड़ फड़। विधवा भी नहीं बचेगी और आज विधवा का मुर्दा पति भी नहीं बचेगा। उफ, आह नहीं।
एंथोनी से मेरा मानसिक संपर्क टूट गया। कई आत्माओं के एक साथ चीखने की आवाज़ जैसे एंथोनी के कंठ से निकलकर वातावरण को थरथराती चली गई। क्रियाओं। एक ज़बरदस्त झटके के फलस्वरूप वह मंत्र कोण की सीमा से बाहर जा गिरा। प्रलयंकारी निगाहें अब इतिहास की ओर उठी। मुर्दा मरा नहीं करता इतिहास। मुर्दा नाम का ये तूफ़ान जब आता है तो ज़िंदगी नाम की इमारतें धराशायी हो जाती है। तंत्र जाल टूट गया। फ़िलहाल मुझे यहाँ से भागना होगा। उफ, धड़ाक। ओह, घबरा गया। मेरे जिस्म को मेरी हड्डियों में पैवस्त नहीं करेगा इतिहास। टनाक। उसके लिए मैं आ गया हूँ एंथोनी। कड़ाक। मगर आने वाला अकेला नहीं आया था। वुफ वुफ, गुर्र गुर्र, उफ, ये खूंखार कुत्ते कहाँ से आ गए? इन्होंने मेरा रास्ता रोक लिया है। कैसा अजीब संयोग है ना एंथोनी। पिछली दफ़ा मैं इतिहास को का दुश्मन बना हुआ था तो तू उसे बचाना चा, चाहता था, जबकि तू उसकी जान जबकि अब तू उसकी जान का दुश्मन बना हुआ है तो उसे बचाने आया है डोगा, क्योंकि इस समय मुझे उसकी ज़रूरत है। पर ये पर मैं ये अभी तक नहीं समझ पाया कि तुम आखिर हो कौन। प्रिंस, एंथोनी ने पुकारा वह नाम, उसी पल लहराया प्रिंस, काओ, उफ, और बला की फुर्ती से उछला एंथोनी। मेरा नाम एंथोनी है, एंथोनी गुंजाल्वेज। पिछली दफ़ा इतिहास मेरी निगाहों में कानून का एक रूप था जिसको मैं मौत से बचाना चा, चाहता था, मगर आज ये जुल्म का चाबुक है जिसे मैं तोड़ना चाहता हूँ। इसने मेरी बेटी को उसकी माँ से जुदा करने का अपराध किया है। ओहो, तो वो औरत तेरी पत्नी थी। बहुत खतरनाक है तू, क्योंकि अभी तक भी तू उन रिश्तों को जिंदा रखे हुए है जो तेरी मौत के साथ ही टूट जाने चाहिए थे। तेरी रूह इन रिश्तों से आज तक भी अपना नाता नहीं तोड़ सकी। यही कारण है कि तेरी आत्मा आज भी अतृप्त है, आज भी तू जिंदा है, और जब तक तू जिंदा है अपनी पत्नी और अपनी बच्ची पर हर वक्त मौत का साया बनकर मंडराता रहेगा। वो जिंदा तो रहेंगे, मगर तेरे वजूद की मौजूदगी के कारण दोबारा सांसारिक बंधनों में नहीं बंध पाएंगे। तेरी पत्नी चाहेगी भी तो तेरी बेटी को दूसरे बाप का साया भी ना दे पाएगी। यूं ही अकेले रहकर इस जालिम दुनिया से जूझ जूझते रहेंगे वो। और यही सोचकर मैं ये गन अपने साथ लाया हूँ, क्योंकि तेरा वजूद तेरे इस मुर्दा जिस्म के कारण है। जब यही नहीं रहेगा तो एंथोनी की मौत हो जाएगी। तेरी रूह भी वहाँ पहुँच जाएगी जहाँ जिस्म की मौत के बाद रूह को पहुँचना होता है। वाह ब्रूम। गोलियाँ तेरे इस जिस्म को ख़त्म नहीं कर पाई, मगर गोले तेरे इस जिस्म के चीथड़े उड़ा देंगे।
ताबड़तोड़ फायरिंग में इस बार एंथोनी के जिस्म की मौत निश्चित थी। डोगा की आंखों ने देखा एक और आश्चर्य। ओह, गोला तो निशाने पर ही लगा है, मगर एंथोनी अचानक कहाँ गायब हो गया? पलक झपकने के साथ ही टेलीपोर्ट हो गया था एंथोनी। जहां तक उसकी आंखें देख सकती है वहां तक एंथोनी टेलीपोर्ट हो सकता है। फिर ठीक डोगा के सामने प्रकट हुआ वह, डोगा से सिर्फ एक फुट दूर, प्रलयंकारी भाव चेहरे पर लिए, तूफान मुट्ठी में लिए। तुम, ओहो, धम। डोगा की कलाइयों को एंथोनी ने अपनी ठंडी आग में जकड़ लिया। इसकी पकड़ वाली जगह पर बुरी तरह जलन होने लगी है। क्या कर रहा है ये? ओह, मेरी गन छूट गई। खूंखार रूप में डोगा के सामने था एंथोनी। ये मेरी ठंडी आग की तपिश थी डोगा, जो जलाती नहीं तड़पाती है। धाड़, जिससे इंसान मरता नहीं बल्कि छटपटाता है, जैसे दिल को किसी ने मुट्ठी में भींच लिया हो। इसकी ठंडी आग की प्रेत शक्ति से मैं एक ही ढंग से निपट पाऊंगा। तड़प उठा था डोगा, लेकिन होठ कसकर भींच लिए थे उसने, ताकि कराह तक को बाहर निकलने का रास्ता ना मिल सके। सुना है भूत प्रेत व आत्माएं पानी व आग से डरते हैं। अगर यह तरकीब कामयाब न हुई तो फिर मेरे पास इसकी इस शक्ति से निपटने का। यह क्या पानी, आहा स्प्रिंग। पानी सचमुच उसकी कमजोरी था। बुरी तरह तड़प उठता था वो पानी में। काँव प्रिंस, मैं इसकी ठंडी आग के फंदे से छूट गया। इधर आकाश में गूंज उठा था चिड़ियों का कलक भी, जो कि संकेत था सूर्योदय का। अब हर हाल में लौटना ही था एंथोनी को। ओहो, अचानक कहाँ चला गया? एंथोनी से एक बार फिर मेरी जंग अधूरी छूट गई, लेकिन मैं असफल नहीं हुआ। इतिहास मेरे कब्जे में है। उसी पल वहां गूंजने लगे थे पुलिस जीपों के सायरन। इधर फिलहाल इंस्पेक्टर इतिहास डोगा के कब्जे में था। इंस्पेक्टर इतिहास, पहली बार की मुलाकात में मैं तुम्हें विधवाओं का एक खूंखार हत्यारा वीडियो किलर समझ बैठा था, जिसकी शक्ल हूबहू तुमसे मिलती है, मगर मैंने पता किया तो तुम्हारी वास्तविकता मेरे सामने आ गई। ओहो वीडियो किलर, मैं तुमसे ये जानना जानना चाहता हूँ कि क्या तुम्हारा कोई जुड़वा भाई भी है, और अगर है तो वो इस वक्त मुझे कहाँ मिलेगा? मैं तुम्हें वहीं लेकर चल रहा हूँ, क्योंकि उसकी हकीकत जानने के बाद अब मैं उसे कानून के हवाले करूँगा। मेरा ये भाई बचपन से ही बुरी आदतों में पड़ गया था, इसलिए माँ मुझे लेकर मुंबई से रूपनगर आ गई थी, ताकि कम से कम मुझे उससे दूर रख सके। कल जब वह मुझसे मिला तो मैंने उसे अपने घर के तहखाने में बंद कर दिया, क्योंकि तब तक मैं फैसला नहीं कर पाया था कि उसका क्या करूं। मकान का नंबर वही है जो इस हवलदार ने मुझे दिया था, वो रहा। अब ये मेरे हाथों से नहीं बचेगा। डोगा तेजी से सीढ़ियाँ उतरता चला गया। आहा!
होश में आजा हत्यारे, क्योंकि तुझे अपनी मौत का मंजर खुद भी देखना है। इतिहास की आंखें खुली। उसकी फटी फटी आंखों में से उस वक्त झांक रहा था गहरा आश्चर्य। डोगा तो तुम तुम यहाँ तक कैसे पहुँचे? क्या तुम्हें भी वीडियो किलर ही यहाँ लेकर आया है? मुझे यहाँ इंस्पेक्टर इतिहास लेकर आया है। उसके हमशक्ल होने का फ़ायदा उठाकर अब तू मुझे और बेवकूफ़ नहीं बना सकता, वीडियो किलर। तुम एक बार फिर धोखा खा चुके हो डोगा। दरअसल तुम्हें यहाँ लाने वाला ही वीडियो किलर है, जिसे एंथोनी की लाश चाहिए ताकि उसमें अपनी आत्मा प्रविष्ट कराकर वो हमेशा के लिए कानून की आंख से दूर रह सके। जिस समय तुम एंथोनी से लड़ रहे थे, उस वक्त वही मुझे वहाँ से यहाँ ले आया था। यहाँ आकर उसने शायद मुझे सम्मोहित कर दिया और खुद इतिहास बन बैठा। हा हा हा, अब कोई नहीं पहचान पाएगा मुझे कि मैं विडो किलर हूँ या इंस्पेक्टर इतिहास। अब एंथोनी का जिस्म मैं इसी रूप में हासिल करूँगा, क्योंकि इंस्पेक्टर इतिहास के रूप में ही मैं रहा तो ज़्यादा समय तक कानून और डोगा को धोखा नहीं दे पाऊँगा। डोगा के मस्तिष्क में फूलझड़िया सी छूटने लगी। ओहो, कहीं यही तो व, यही वो वजह तो नहीं थी जिसके कारण कल एंथोनी जिस इतिहास को बचा बचाना चाहता था, आज वही उसका दुश्मन बन गया था। एंथोनी को वहाँ बुलाने के लिए ही वीडियो किलर इतिहास के रूप में जूली को वहाँ लाया होगा। ओहो, मगर वह मुझे यहाँ लाकर गया कहाँ? सहसा ही चीख पड़ा डोगा। धुआं, शायद ऊपर आग लगी है। ये आग वीडियो किलर ने ही लगाई होगी। वो तुम्हें और मुझे एक साथ मारने के लिए अंदर बंद कर गया है। पूरी बिल्डिंग में ज़बरदस्त आग लग चुकी थी। आग आग, धुएं से भर गया था तहखाना। सबसे पहले तुम्हारी जंजीरें तोड़ना ज़रूरी है, उसके बाद तहखाने के इस दरवाजे को। बाहर चारों तरफ आग लगी है। जितनी आग इस सीने में हर वक्त लगी रहती है, उससे कम है। जिस जीप में हम यहाँ आए थे उसमें जूली भी थी। वीडियो किलर जूली को भी साथ ले गया है। शायद वो अपनी शैतानी मंत्र शक्तियों को फिर से सक्रिय करने की कोशिश करेगा। ओहो, वो कहाँ गया होगा? अब इसका पता कैसे लगेगा? एक रास्ता है, मैं तुम्हें वहीं लेकर चलता हूँ। जल्दी ही। इतिहास, क्या हुआ तुम्हें? ये क्या हालत बना रखी है? और और ये कौन है? सब कुछ बताता हूँ। इतिहास उसे सब कुछ बताता चला गया, जिसे सुनने के बाद वेणु का मस्तिष्क साए साए कर उठा। ओह गॉड, इसका मतलब उस वक्त वहाँ कोई चोर नहीं बल्कि वीडियो किलर था जो तुम्हें अपना हमशक्ल पाकर उस वक्त वहाँ से चला गया था। हाँ, वरना शायद आज तुम मुझे जिंदा नहीं मिलती, क्योंकि उस वक्त उसको मेरा पीछा करना तुम्हारी हत्या करने से ज़्यादा ज़रूरी लगा, लगा होगा।
वह अब बच नहीं पाएगा। वीडियो किलर अपनी तंत्र किरणों से एंथोनी से कांटेक्ट करने की चेष्टा करेगा। तंत्र किरणों का जाल एंथोनी की कब्र के आसपास फैलाती हूँ, जिससे वह जब भी ऐसी हरकत करेगा तो हम अपनी तंत्र किरणों का पीछा करते हुए वीडियो किलर तक पहुँच सकेंगे। वेणु की गुप्त जासूस तंत्र किरणों के जाल ने एंथोनी की कब्र को घेर लिया और सूर्यास्त की सुर्ख किरणों के लुप्त होते ही चीख पड़ी वेणु। वीडियो किलर की तंत्र किरणें एंथोनी की कब्र से कांटेक्ट कर रही है। कब्र सचमुच फट चुकी थी। एंथोनी की आत्मा कब्र में प्रवेश कर रही थी। कड़ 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 कड़। जिसके बाद मुर्दे को तत्काल ही कब्र से बाहर आना होता है। लेकिन आज मुर्दा कब्र से बाहर आकर आज़ाद नहीं था। ओहो, कब्र से बाहर आते ही मुझे अज्ञात प्रेत शक्तियों ने जकड़ लिया है। मैं अपनी इच्छा से पलक तक भी नहीं झपका पा रहा हूँ। अज्ञात प्रेत शक्ति की ये जंजीर मुझे बांधे ना जाने कहाँ लिए जा रही है। जल्दी ही, ओहो, ये हरकत भी इतिहास की है। इतिहास के पास मुझे बांधने की शक्ति कहाँ से आई? नहीं, ये इतिहास नहीं हो सकता। ये कोई बहरूपिया है। गला फाड़कर शैतानी हंसी हंसा वह इतिहास उर्फ वीडियो किलर। आखिर मैंने तुझे पकड़ लिया एंथोनी। और अब सोल ट्रांसफॉर्मेशन यानी मेरी और तुम्हारी आत्माओं की अदला बदली का ये दृश्य है, तुम भी देखोगे और मैं भी। उसके बाद फांसी की सजा पाया बीस विधवाओं का यह हत्यारा वीडियो किलर पालेगा एक नया चेहरा एंथोनी के चेहरे के रूप में। मगर चूंकि तुम्हारी आत्मा मेरा जिस्म ग्रहण नहीं करेगी, इसलिए वीडियो किलर दुनिया की निगाहों में मृत साबित हो जाएगा। यानी बाजी हर तरह से मेरे ही हाथों में है। हा हा हा। सोल ट्रांसफॉर्मेशन के तुरंत बाद मुझे देनी होगी एक विधवा की बलि, जिसका प्रबंध जूली के रूप में मैं पहले ही कर चुका हूँ। आत्माओं की अदला बदली शुरू हो चुकी है एंथोनी। क्रैक नहीं, ये नहीं होना चाहिए। उफ। कर्कश स्वर में चीखता प्रिंस आगे बढ़ा, मगर तेरा इंतजाम भी मैंने कर रखा है शैतान कोवे। उसी पल वहां पहुंचकर जबरदस्त झटके के साथ रुकी कार में से निकले दोगा, इंस्पेक्टर इतिहास और Venu. ओह no, widow killer Anthony के जिस्म से उसकी आत्मा खींचने का प्रयास कर रहा है। इसके साथ ही वो अपनी आत्मा को एंथोनी के जिस्म में प्रविष्ट कराने की चेष्टा कर रहा है, क्योंकि मेरी आंखें दोनों के बीच बना ट्रांसफॉर्मेशन पुल देख रही है। उस पुल को तोड़ना होगा, वरना गजब हो जाएगा। शायद जितनी देर में हम ऊपर पहुंचेंगे, वीडियो किलर अपने प्रयास में सफल हो चुका होगा। इसलिए अब मुझे बाहर निकालनी ही होगी, निकालना ही होगा सजा को। आहा, वेनु अपनी इच्छा से अपनी आत्मा को अपने शरीर से अलग करके मनचाहा काम ले सकती है, जो तोड़ सके उस पुल को जो एंथोनी और विडो किलर के बीच बना है। इसी के साथ बौखला उठा विडो किलर। ओह, यह क्या हुआ? पुल किसने तोड़ दिया? मैंने। मुझे सजा कहते हैं हत्यारे। सजा? ओह, ये तो एक आत्मा है। धड़ाक। इधर तेजी से सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आ रहे थे डोगा और इतिहास कि अचानक सामने की सीढ़ियाँ भड़बड़ाकर गिर पड़ी। अरे, ये सीढ़ियाँ अपने आप कैसे टूट गई? यह तंत्र मंत्र का तूफान मचा हुआ है डोगा। ये अपने आप नहीं टूटी, इन्हें प्रेत शक्ति ने तोड़ा होगा, विडो किलर ने, ताकि हम ऊपर ना पहुंच सके। अरे वेनु कहाँ रह गई? ऊपर जंग जारी थी। तुझे भी बांध दूंगा सजा। ओह नहीं, इसी खोपड़ी की शक्ति से बंधा हूं मैं। किसी तरह अगर ये टूट जाए तभी मैं आज़ाद हो सकता हूँ। कैसे ऊपर पहुंचा जाए? यह प्रश्न इतिहास के लिए महत्वपूर्ण हो सकता था, लेकिन डोगा के लिए नहीं, क्योंकि वो समस्याओं को हल नहीं करता था, बल्कि उन्हें जड़ से ख़त्म करता था। अगर मैं इस पूरी निर्माणाधीन बिल्डिंग को ही ध्वस्त कर दूं तो उसमें दबकर वीडियो किलर मारा जाएगा। इतिहास को इमारत से बाहर ले आया डोगा। उफ, वेनु वहां बेहोश पड़ी है, मुझे इसे यहाँ से हटाना होगा। किंतु डोगा के सामने इस समय पहले अहम प्रश्न उस इमारत को उड़ाने का ही था। डोगा ने देर नहीं की। जबरदस्त झटके से वीडियो किलर के हाथ से छूट गई खोपड़ी। ओह नहीं! और सर्राट। उसी वक्त जैसे किसी अंधे कुएं से बाहर निकला एंथोनी। ओह, मुझ पर से तंत्र शक्ति का प्रभाव खत्म हो गया। सजा भी मुक्त हो गई उन कैदी किरणों से। जूली की जान खतरे में है, क्योंकि बिल्डिंग टूटकर गिरी तो वो जिंदा नहीं बचेगी। बिल्डिंग ध्वस्त होकर गिर रही थी। नहीं, उफ, ये बिल्डिंग तो ध्वस्त हो रही है। मेरी सारी मेहनत पर एक बार फिर पानी फिर गया। धड़। जूली के लिए तड़प उठा एंथोनी। मैं खुद तो यहाँ से टेलीपोर्ट होकर बच जाऊंगा, मगर मैं जूली को नहीं बचा पाऊंगा। बिल्डिंग के धराशायी होने से पहले मैंने बारूद के कई धमाके सुने थे। जूली का हत्यारा वही है जिसने इमारत को धराशायी किया है। मलबे का ढेर बन गई इमारत में वीडियो किलर की चीख कब गूंजी इसका किसी को पता तक नहीं चला। खत्म हो गया वीडियो किलर का किस्सा। इधर इतिहास वेनु की लाश देखकर पागल सा होता जा रहा था। वेनु, क्या हुआ तुम्हें वेनु? होश में आओ वेनु। और सचमुच होश आ गया वेनु को। इतिहास, उफ, अचानक क्या हुआ था मुझे? तुम ठीक तो हो ना वेनु? उफ, बिल्कुल ठीक, मगर डोगा कहाँ है? ओह, अभी तो यहीं था, इमारत को ध्वस्त करने के बाद कहाँ गया? शायद अपनी समझ से काम खत्म कर समझ कर चला गया, क्योंकि वीडियो किलर निश्चित रूप से बचा नहीं होगा।
जिसको बचाना था भगवान ने उसे बचा लिया है। वो देखो इतिहास, एक खरोच तक नहीं है उसके शरीर पर। ओह जूली, यह जिंदा है। हैरानी है, यह कैसे हो गया? क्या कैसे हो गया? ये सोचने में समय मत गवाओ इतिहास। सुबह हो रही है। तांत्रिक प्रक्रिया प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद ये कोमा में चली गई है। इसे तुरंत अस्पताल ले जाना होगा। ठीक वक्त पर मैंने जूली को थाम लिया था, अन्यथा वो भी मलबे का ही एक हिस्सा बन गई होती। इतिहास, वेणु और जूली को लेकर वह कार तेजी से रूपनगर हॉस्पिटल की ओर दौड़ पड़ी थी। इधर उस वक्त तो बेहद शांत नज़र आ रही थी वह कब्र, मगर ये शांति ठीक वैसी ही थी जैसे ज्वालामुखी के फटने से पहले होती है। समाप्त। चलिए दोस्तों, इस comics में इतना ही। ये comics कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर किसी अगली comics में, तब तक के लिए धन्यवाद।